नमस्कार, Tpv News में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कुलदीप। खबरों की शुरुआत करेंगे राजधानी Jaipur से। Jaipur कलेक्टर राजन विशाल ने नगर निगम अधिकारियों की आज अहम बैठक ली, जिसमें कोविड 19 से जुड़े संबंधित कार्यों पर चर्चा की। इसके साथ ही अवैध होर्डिंग और पोस्टरों को लेकर भी कलेक्टर नाराज दिखे। बता दें कि Jaipur शहर में जगह-जगह अवैध होर्डिंग और पोस्टर लगे हुए हैं। Jaipur में बढ़ते कोरोना प्रकोप को देखते हुए स्कूल बंद किए गए हैं, लेकिन अब स्कूलों को खोलने की मांग तेज हो गई है। स्कूल शिक्षा परिवार के बैनर तले कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया। निजी स्कूल संचालकों ने 1 फरवरी से सरकार को स्कूल खोलने की चेतावनी दी है। Rajasthan यूनिवर्सिटी में एनएसयूआई कार्यकर्ताओं ने सिलेबस कम कराने व विद्यार्थियों की फीस लौटाने की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान बड़ी संख्या में एनएसयूआई के छात्र एकत्रित हुए और विश्वविद्यालय गेट और वीसी सचिवालय के बाहर नारेबाजी की। Jaipur में अब सीतापुरा अंबाबाड़ी से पहले बड़ी चौपट और ट्रांसपोर्ट नगर के बीच मेट्रो दौड़ेगी। मेट्रो प्रशासन ने इसे फेज वन सी का नाम दिया है। वहीं फेज वन डी के तहत मेट्रो को मानसरोवर से अजमेर रोड चौराहों को जोड़ा जाएगा। वह निर्माण Jaipur मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की बोर्ड बैठक में लिया गया है। फेज वन सी की डीपीआर तैयार होने के बाद बजट स्वीकृति के लिए सरकार को भेजी जाएगी। तो वहीं फेज वन डी का एम्प्लॉयमेंट फाइल डीपीआर बनाने के लिए सरकार से स्वीकृति ली जाएगी। फेज वन सी की दूरी कम होने की वजह से इसे मंजूरी मिल सकती है। रीट पेपर लीक मामले में भजन लाल की गिरफ्तारी के बाद एसओजी रोज नए खुलासे कर रही है। एसओजी ने गुरुवार देर रात एक और सरकारी टीचर को गिरफ्तार किया है। आरोपी ग्रेड सेकंड टीचर है और सवा दो करोड़ में पेपर खरीद कर अपने दोस्त भजन लाल को दिया था। पेपर लीक मामले में दोनों गुनहगार एक ही गांव के पड़ोसी निकले। जालोर के रणोदर गांव निवासी उदाराम बिश्नोई सेकंड ग्रेड शिक्षक है। वह अभी जालोर जिले में ही लुणासर में पोस्टेड है और परिवार से अलग वह पत्नी के साथ सांचौर में रहता है। उदाराम बिश्नोई ने सवा दो करोड़ रुपए की पहली किश्त में पेपर खरीदकर गांव के पड़ोसी और दोस्त भजनलाल बिश्नोई को दिया था। Jaipur नगर निगम हेरिटेज में मेयर मुनीष गुर्जर के खिलाफ पार्षद लामबंद हो रहे हैं। निर्दलियों के बाद अब पार्टी की ही पार्षद समितियां नहीं बनने और बोर्ड में काम नहीं होने से खफा चल रहे हैं। पार्षद ही नहीं बल्कि क्षेत्रीय विधायक और कैबिनेट मंत्री भी मेयर की कार्यशैली से नाखुश नजर आ रहे हैं। सार्वजनिक मंच पर पिछले दिनों दो बार खुल मंत्री काम न होने पर लेकर नाराजगी जता चुके हैं। ऐसे में अब नगर निगम हेरिटेज में मेयर को बदलने की अटकलें शुरू हो गई है।
रीट के बाद पटवार भर्ती परीक्षा में बड़े स्तर पर धांधली के आरोप लग रहे हैं। बिना नॉर्मलाइजेशन किए पटवारी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट Rajasthan कर्मचारी बोर्ड ने 25 जनवरी को जारी कर दिया, जिसमें परीक्षा में बैठे 10 लाख से ज्यादा कैंडिडेट्स के भविष्य पर संकट खड़ा हो गया है। हंगामा बढ़ा और पटवारी कैंडिडेट्स ने विरोध करते हुए ज्ञापन दिया तो बोर्ड सचिव ने पटवारी कैंडिडेट्स के नॉर्मलाइजेशन के ज्ञापन का हवाला देते हुए उनकी समीक्षा के लिए एक्सपर्ट कमेटी के पास विचार के लिए रखने का कार्यालय आदेश निकाला है। रीट पेपर लीक में एसओजी की जांच सामने आने के बाद अब इसे रद्द करने की मांग ने फिर जोर पकड़ लिया है। एसओजी की जांच में परीक्षा से पहले ही शिक्षा संकुल से परीक्षा का पेपर लीक होने के खुलासे के बाद याचिकाकर्ता कैंडिडेट्स न्यायालय से जल्द शुरुआत करते हुए सुनवाई की गुहार लगाएंगे। रीट अभ्यर्थी भागचंद शर्मा के वकील शुक्रवार को Rajasthan हाईकोर्ट में जल्द सुनवाई की एप्लीकेशन लगाएंगे। रीट परीक्षा रद्द करने और पेपर लीक और धांधली की सीबीआई से जांच करवाने, नए सिरे से परीक्षा करवाने जैसी कई मांगे याचिकाकर्ताओं के वकील हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान उठाएंगे। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आज स्टेट लेवल टैक्स एडवाइजरी की बैठक लेंगे, जहां पर Rajasthan सरकार साल 2022-23 के बजट से पहले उद्योग और व्यापार जगत से जुड़े प्रतिनिधियों के सुझाव लेंगे। शाम चार बजे मुख्यमंत्री ये बैठक लेंगे, जिसमें सदस्य संबंधित विभाग के अधिकारी और उद्यमी, व्यापार जगत के संगठन और साथ ही प्रतिनिधियों से बजट सुझाव पर चर्चा करेंगे। बैठक में संबंधित विभागों के मंत्री, मुख्य सचिव, वित्त राजस्व सचिव भी शामिल होंगे। सहेली के सामने ही महिला डॉक्टर को बंधक बनाकर रेप की कोशिश का मामला सामने आया है। पीड़ित डॉक्टर ने Jaipur के प्रतापनगर थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। थानाधिकारी बलवीर सिंह ने बताया कि मालवीय नगर में रहने वाली यूपी बरेली की ये महिला है, जहां युवती से रेप के प्रयास का मामला दर्ज किया गया है। Rajasthan राज्य कर्मचारी बेरोजगार मजदूर महासंघ Jaipur Rajasthan की बैठक आयोजित हुई, जिसमें संगठित क्षेत्राधीन टाटोटी तहसील स्तर और जिला स्तर तक की अन्य समस्याओं के निराकरण कराने हेतु तहसील संयोजक गोपाल सिंह नेरुका को नियुक्त किया गया। और प्रदेश की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Tpv. नमस्कार।